नमस्कार दोसों आप शबी का बहुत बहुत श्वागते दोसों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं तीन अगस्तो जर्बाइश की आपके राशी फलकी बारे में दोसों सुरुआत करते हैं आपकी जूनकाल की एक बहुत अच्छे ग्यांसी दोसों दुख क्या है दोसों एक खुशाल परिवार जिसमें माता पिता दादा और भाई बहन थे दोसों उन्हें अपनी खुशियों पर नाज था एक दिन एशा आया जब पिता ने साथ छोड़ दिया अपने बेटे के चले जाने शी दादा जी को बहद अफ्शोष था पर उन्होंने अपनी ब बाद ही उनके पोते के एक दुरगटना में मिरत्य हो गई दोसों यहाँ वक्त बहुत गंभीर था परिश वक्त में भी दादा जी और उनकी बहु ने शयम से काम लिया घर की बेटी की और ध्यान देते हुए आगे भड़े शमी के शाथ धलती उमर के कारण दादा जी ने भी बिदा ले ले अब घर में बश मा और उनकी बेटी थी एक उशाल परिवार बिखर गया था अब बेटी बड़ी हो रही थी जिसके जिवन में एहम फिसले उनके शामने हैं पर मन में उदाशी और बेचेनी हैं महत 14 वर्ष की आयू में पीता और भाई को खो देने की तक एक दिन अकेले पन के बान तुट गए और उसने भरी हुई आखोंशे अपनी मा से पूछा मा आप हमेशा कहती हो कि हमारी जिंदगी बहुत अच्छी है दुनिया में बहुत तकलिप है पर हमारे शात इश्वर है लेकिन मुझे तो यह नहीं लगता एके करके शब चले बेटा मैं मानती हूँ तुने बहुत कम उम्र में अपने पिता और भाई को खो दिया तुझे उनकी कमी महशुस होती है लेकिन बेटा तेरे पिता ने इस तरह की वयस्ता की थी कि हमें कभी किशी के आगे हाथ नहीं फेलाना पड़ा नो हमारे शर से चथटी और नो कभी त जशी में उन शब से दूर जाना तय था पर इश्वर में विश्वास रखते हुए हमने हमेशा उनका आदर करके जिंदगी गुगल लगाया उस कारण ही हमें इस दुख को शेहन करने की तागत मिली अगर यह हिम्मत नहीं होती तो आज हमारी जिंदगी एक अभी शाब बन गम को बड़ा नहीं बल्कि छोटा करके देखना चाहिए तो आज दिन बुदवार श्रावन मास के शुगल परस के शच्टी तिति है दोस्व यह दिन नशतर की बात करें तो हस्त नाम के नशतर श्रवाश शितिनाम का शुभियोग और शादिनाम जिशे बड़े शुभिय बन रहे हैं दोस्तों राहू कल कर शमय अर्थात अशुर शमय यह द्यान रहे आप कोई भी विशुब और महत्पुन कारें को भूल से भी ना करें तो दोस्तों यह दोपार के 12 बचकर 33 मिट लेकर दोपार के 2 बचकर 10 मिट तक पर दोस्तों चंद्रमाय दिन करने राशी प श्वास के सरहेगा किरेड के शरहेगा दोस्तों यह में आपका पारोली जोन के शरहेगा आर्थी सिती और धन को लेकर सितियां के शुत दोंगे इन शबी की महत्पुन जान कर देंगे तो दोस्तों वीडियो को बिल्कुल ही मिश्णा करें और सुरू सुदे कर अंत तक जर शुरू हो जाएंगी वैस्ता के बावजुद भी अपने परिवार वापिर शमंद्यों के शाथ कुछ शमय जरूर वहितित करें इससे आप अपने आपको तरह मुक्त और उर्जावान महसुद करेंगे युवाओं को भी मैट्पन दियां मिलने के योग बन रहे हैं और इस आपको दोस्तों तो मैं आपको गुष्य के बजाएँ श् Beimर्य टर इक से हल्करने का प्रयाकर करना चाहिए यह के समझ प्रकार की याद्रा यहाश्मिझ नहीं तो आपके लीए इसमे अच्छा रहने वाली है इसको प्राम दोस्तों तो यह आपके लिए श्मौझ आपको पता दें कि यहाश्म मे आप अधिक शंकुन के हो शक्ति यहीं। तो पशितिति को जैसा है, वेशे ही देखने की, कोशित करें, अपनी भावनों को दूर रखकर प्रेटिकल रहने की आपको इस में अवेश्य रखता हूंगी, करेभी व्यक्ति की खिलाफ, आपको किसी व्यक्ति द्वारा भढ़काए भी जा सकता है, तो दोस्तों, इन व्यक प्रूशार्थ आपके हर काम में शफलता और पुलबदी परदान करने वाला है तो सो घर की गतिविद्यों में भी आपका शयों के समय रहने वाले हैं और इसको प्रांद दूस्तों भायों के साथ समन्दों को मदूर बना कर रखें दूस्तों यह में बच्चों के कोई नकात दोस्तों आपके उपर अपया शावी हो शकता है जिसकी वज़े से शकार्तमक हो रही गटनाओं में भी कुछ नकार्तमक बातें आप ढून लेंगे दोस्तों यह में आपके अंदर बढ़ रहे डर की वज़े आप आगे बढ़ पाना आपके लिए थोड़ा सा मुश्किल भ रहने वाले हैं और इसको प्राहत दोस्तों यह में आपके दिंचर्या के लिए जो से मोंगे दोस्तों आपको बता दे कि कोई भी काम जलबाज में ना करके पहले उसके शारे पहलू पर अच्छे तरह से सोच बिजार कर ले क्योंकि दोस्तों शमय को अनुकुल बनाने के ल सब्सक्राइब करें और उनका अश्रुबाद वापिर सलाह आपके लिए यह में वर्दान रहने वाले हैं अचाना कि किसी खर्च के सामने अने से आर्थिक सिथी भी थोड़ा बिगड़ सकती है दोस्तों यह में चैचेरे भाईयों के शाथ संबंदों में थोड़ा सा खट आई शक्ता है तो दोसों इन से आप भजने की कोशिश करें यह आपके लिए बहतर रहने वाले हैं और इश्कषाफ्राद दोसों में मानसिक रूप से आप अधिक गंबीर और श्वस्त महसुत भी करेंगे जिस्वसेःफ को पाने के रिए आप प्रयत्म कर रहें थे दोस् अपने प्रतिभाव को और अधिक निखारने का प्रयाश करें दोस्तों के शाथ भी बैतरी शमय वहिश्में वहितित होगा इसको प्राहल में कुछ अलगाव की इस्तिती आश्वकती है प्रतु दोस्तों आपका शयोग वहिस्ता को शमाल लेगा अपने शोभाव में सजटता और फिर लचिला पन बना कर रखे योवर्ग अपने टार्गेट को हशिल करने के लिए और अधिक प्रयाश करें और इसको प्राहन दोस्तों यह में आपके लिए आपको बदा दे कि किसी एक काम पर ही पूरी तरसी निवर्ण होने के विज़र से काम समधित गती में कुछ थोड़ा सा कमी भी आशकता है पेसे की चिनदा यश में आपको थोड़ा सा सता भी सकता है परिवार से दूर रहना आपके लिए आपके अंदर हम शिकनेस की भावनाय ये लाशकता है दोस्तों ये जो आपके लिए शमय होंगे आपको बता दें कि पुराण मीत्रों के साथ बदलते हुए रिस्तियों को देख कर आपको दुखी भी होना पड़ सकता है दोस्तों ये शमय बिगड़े हुए शम्बंदों को अधिक प्रतन करके ठीक करने की कोशिश ना करें ये आपके लिए बैतर होंगी अपने दोस्तों आवश्यक कारियों में कुछ रुकाउटें भी आशरतती है ये शमें ग्राइस्तितियां आपके पक्ष में उत्रा नहीं है जितना आप सोच रहे है इसलिए दोस्तों धहरी बनाकर रखना आपके लिए इसमें उचित रहेगा उचित समय आने पर शमस्या स्वाता ही हलो जाएंगी या इसमें महत्पूर्ण कारियों को जो है पहले पूरा करने का प्रयाश कर ले यह आपके लिए बैहतर होंगे और इसको प्राहत दोस्तों यह समय आपके केरियर के लिए जो समय होगे दोस्तों आपको बताते हैं कि जल्दी वा फिर ज्यादा मुनाफ़ा कमाने के चकर में किसी परकार के अनित्तिक कारे में रूची ना ले वाविक्षाय में जो विस्तार शमंदी विजनाएं बना रहे हैं दोस्तों उस पर धहरी तथा गर्मिड़ता से कारे करने की जैस में जरूरत होंगी और इसको प्राहत दोस्तों यह में आपके वाविक्षाय के लिए समय होगे आपको बता दे कि अधिकतर समय मार्केटिंग शमंदी कारे में लगाएं कुछ शकारत्मक शम्पर के इसमें अस्थापित होंगे प्रण्थों दोस्तों यह शमें भविक्षाय में किसी विजनाओ को अस्तगित रखे क्योंकि दोस्तों अभी समय उतना उप्युक्त आपके लिए नहीं रहने वाले हैं कुछ शमय के लिए उचित समय का इंतजार आपको करना जरूरी होगा और इसके साथ ही दोस्तों आपको बता दे कि मिडिया अत्मा पहुंद दोवारा आपको कोई महत्मुन अनुमन भी अर्थ में प्राप्त हो सकता है आर्थी की सित्ती भी एसमें थोड़ा सा बेहतर होने वाली है इसके प्रांथ दोस्तों आपको इसमें ओवर टाइम भी करना पड़ सकता है और इसके प्रांद दोस्तों में अगर आपकी लव लाइफ के लिए दोस्तों आपको बता दे कि पती पतनी दोनों का घर और वशाय में समझे से बना कर रखना पारिवरिक वो फिर आपसे समंदों को और दिक मदूर बना कर रखेगा बिवातर समंदों से यस में आप दूर रहें यह आपके लिए बहतर होंगे और इसके प्रांद दोस्तों इसमें अगर आपकी स्वास्त याने सहत को लिकर बात करें तो दोस्तों सारीक वो फिर मांशिक ठकान हावी हो सकती है यसमें वरतमार नकार्तम को वातारों शे अपना पचा वश्क करें यह आपके श्वास्त के लिए बहतर होने वाले हैं और इसके प्रांद दोस्तों इसमें आपके श्वास्त के लिए जिसे महोंगे दोस्तों आपको बता दें कि पिछले कुष्ट में से चल रहें शारीक परिशानी यह में खत्म होंगी और आप कापी हद तक रहात मैसुस करेंगी प्रण्दों दोस्तों अभीबी श्वास्त का अपके ध्यान रखना चाहिए कि दोस्तों मोसुम का प्रभाव आपके उपर हो शकता है अत्वे दोस्तों स्वास्त आपका उत्तम होगा यह यह नई-फैश में आपके श्वास्त लिए श्म switches में बह तक थोड़ी थोड़ी जावित्री चड़ावें और रात को शोते शमय थोड़ी जावित्री श्वेंग भी खाकर शोएं या परियोग अकेश 424-84 दिनों तक अवशी करें अगर ज्यादा शमस्या है तो दोसों कम शमस्या हो शुरुआत हुई हो तो दोसों कम शेकम अकेश द शालों तक नहीं बना है तो दोसों अधिक्तम 84 दिनों तक इस उपाय को करें दोसों 100% आपका ये उपाय शफल होंगी जो उनकाल की शारी शमस्याएं खत्म होंगी तो दोसों अमेद करतें कि आज कोई है वीडियो पशंद आया है पशंद आये तो दोसों लाइक करें शात करें धन्यवाद